हे गाइस, क्या इस बदलते मौसम में आप लोगों की भी स्किन ज़्यादा फटने लग रही है, हाथ पैर बहुत ज़्यादा फटने लग रहे हैं? क्योंकि आपको भी मालूम है winters जा रहा है और अब समर शुरू होने वाला है, तो उससे पहले जो ये हवाएं चलती हैं तो उससे हमारी स्किन ड्राई हो जाती है, पैची हो जाती है और फटने लग जाती है। तो आज इसी समस्या को जो है मैं आपकी अच्छे से दूर करूँगी कि आप क्या यूज़ करें जिससे आपकी ये प्रॉब्लम दूर हो जाए, आपकी स्किन चमकने लग जाए, दमकने लग जाए। तो यहाँ पर इंग्रेडिएंट्स देखिए गाइस, मैंने आधा जो है नींबू नींबू लिया है आधा, और एक कॉफ़ी का पाउच लिया है, ग्लिसरीन ली है। इस रेमेडी को तैयार करने के लिए नारियल का तेल लिया है, ठीक है। तो अब गाइस मैंने यहाँ पर सबसे पहले ले लिया है खाली बाउल, जिसके अंदर मैं ये दस रुपये का कॉफ़ी का पाउच पूरा जो है इसके अंदर ऐड कर दूंगी, क्योंकि यहाँ मैं आपको फेस से लेके हाथ तक बताऊंगी किस तरीके से आपको ये मसाज कंप्लीट करनी है, ठीक है। तो नेक्स्ट आपने क्या इंग्रेडिएंट्स डालना है गाइस, एक चम्मच के समथिंग यहाँ आप मिला लेंगे इसमें नारियल का तेल। जी हाँ गाइस, नारियल का तेल बहुत ज़रूरी है, क्योंकि नारियल का तेल ही हमारी स्किन की जो परत है उसको दूर करता है, स्किन की स्किन जो फट जाती है उसको ठीक करता है और स्किन को स्मूथ बना देता है, स्किन पर चमक भी लाता है, ठीक है। तो देखिए मैंने ये अभी जो है गाढ़ा है, मेल्ट नहीं हुआ है, लेकिन ये एक चम्मच के समथिंग मैंने इसमें जो है नारियल का तेल ले लिया है, ठीक है। और एक चम्मच ऐड कर लेंगे आप यहाँ पर ग्लिसरीन गाइस, ये देखिए। तो ग्लिसरीन हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है, स्किन में नेचुरल मॉइस्चर देती है, स्किन को एकदम नरिश करती है। और लास्ट में जो इंग्रेडिएंट है गाइस वो हम डालेंगे इसमें नींबू का रस, ठीक है। अब अच्छे से ना इसको हम मिक्स कर लेंगे, पूरे पेस्ट को अच्छे से मिक्स करेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे, यानी कि लम्स नहीं रहना चाहिए। ये ही हमारी इतनी पावरफुल रेमेडी है गाइस। हफ्ते में कम से कम आपको इसको दो से तीन बार करना है। अगर आपने ऐसा किया तो आप जो इस बदलते मौसम में अपनी स्किन जो आपकी फट रही है, स्किन डैमेज होने लग रही है, उसको ये पूरे तरीके से ठीक कर देगी। आप इसका फर्स्ट यूज़ में ही Result देखेंगे गाइस। तैयार करिएगा, फिर मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको मेरी बताई रेमेडी कैसी लगी। तो ये देखिएगा इस मैंने इसको हाथ पर निकाल लिया है अच्छे से, और इसके बाद मैं अपने पूरे फेस पर अप्लाई करूँगी। जी हाँ गाइस, जब भी आप रेमेडी करते हैं उसको करने से पहले सबसे पहले आप फेस वॉश करेंगे और नहाने से पहले ये सब क्रियाएं आपको कर लेनी चाहिए या नाइट में करके आपको सोना चाहिए। अगर बाई चांस आपके पास रात में टाइम नहीं है तो आप सुबह नहाने से पहले ये काम कर लीजिए। उसके बाद ना आपकी स्किन बहुत ज़्यादा स्मूथ भी हो जाएगी और जो आपको जलन होने लगती है, ईचिंग होने लगती है, फट कई कई बार क्या होता है कुछ लोगों के जो हाथ पैर होते हैं वो इतने ज़्यादा फट जाते हैं इन हवाओं से कि उनमें ब्लड आने लगता है। तो गाइज़ अगर आप इस रेमेडी को करेंगे, इस मसाज को करेंगे तो आपकी जो स्किन है नेचुरल तरीके से अपने आप मॉइस्चर देने लग जाएगी, स्किन की ड्राइनेस पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। बट आपको कम से कम इसको पंद्रह दिन लगातार रेगुलर यूज़ में लाना होगा, एक दिन छोड़ के एक दिन आपको इसको करना होगा, तभी आपको इसके बहुत अच्छे Result देखने को मिलेंगे। गाइस जो बॉडी लोशन काम नहीं कर पाते हैं वो यहाँ पर ये रेमेडी आपकी स्किन पर काम करेगी, ठीक है। तो देखिए गाइस सर्कुलर मोशन में ही आपको जो है मसाज करनी है अपने पूरे फेस की, फेस से लेके नेक तक गाइस, ठीक है। अच्छे से आप कर सकते हैं, फुल बॉडी कर सकते हैं, पैरों पर कर सकते हैं, अच्छे से आप इस रेमेडी को कहीं पे भी लगा सकते हैं, यानी यूज़ कर सकते हैं अपनी बॉडी पे, ठीक है। तो मसाज करेंगे देखिए इस तरीके से।
ये आपका स्क्रबिंग का काम करेगा, आपका जो है मसाज का काम करेगा, दोनों ही चीज़ मिक्स होकर के आपकी स्किन पर Glow भी देंगी, आपके फेस पर नई चमक देंगी। और सबसे बड़ी बात जो इसके अंदर नींबू ऐड किया है, नींबू आपको मालूम ही है कि नींबू हमारी स्किन का कलर फेयर करने में बहुत बड़ी मदद करता है। तो आपको कोई इचिंग होने वाली नहीं है। आप लोगों को जैसे नींबू से कुछ लोगों को प्रॉब्लम होती है तो कुछ भी नहीं है, नींबू का जो लैक्टिक एसिड है वो इसमें जा कर के चेंज हो जाएगा, क्योंकि इसके अंदर पड़ा है नारियल का तेल और ग्लिसरीन, ठीक है। और ये दोनों ही चीज़ें हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है। तो इस तरीके से आपने अपने पूरे फेस की मसाज करनी है गाइस। कम से कम आप मसाज करेंगे 10 से 15 मिनट, 20 मिनट आप मसाज कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी आपकी स्किन पर चुभने वाला नहीं है, बहुत ही, अ, मेल्ट और बहुत ही सॉफ्ट स्क्रब आपका बन करके तैयार है, ठीक है गाइस। तो इस तरीके से आपको अपने पूरे फेस की मसाज करनी है। देखिए जैसे मैं कर रही हूँ इसी तरीके से आपको भी करनी है। ये गाइस यहाँ पर देखिए मैंने 10 से 15 मिनट की मसाज जो है कंप्लीट कर लेनी है। उसके बाद इसको एज it is अपने फेस पर छोड़ देना है। और अब गाइस मैं अपने हाथों की मसाज करनी शुरू कर दूंगी, ठीक है। और जैसा कि मैंने पहले ही शुरुआत में वीडियो में बताया था कि आप जब भी इस रेमेडी को करेंगे ना, सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने हाथ पैरों को, फेस को अच्छे से वॉश कर लेना है, क्योंकि इसके बहुत अच्छे Result मिलते हैं गाइस। क्योंकि क्या होता है, अगर हम फिनिशिंग नहीं करते हैं अपने हाथ पैरों की तो जो एक्सेस ऑयल हमारी स्किन से निकलता है वो काफ़ी गंदगी जमा कर देता है। तो सबसे पहले हाथ पैरों को क्लीन कर लेना है, फेस को वॉश कर लेना है, उसके बाद में ही आपको इस रेमेडी को अप्लाई करना है। गाइस इसके बहुत अच्छे बेनिफिट्स हैं। अगर आपकी कोहनियाँ बहुत ज़्यादा काली पड़ जाती हैं, आपकी जो, अ, फिंगर्स के टक होते हैं वो काले पड़ जाते हैं, तो अच्छे से ही ये रेमेडी आपकी इन सारी चीज़ों को, आपकी सारी समस्याओं को दूर कर देगी। तो देखिए गाइस कम से कम 15 से 20 मिनट आप अपने हाथों की इस तरीके से राउंड सर्कल में मसाज करेंगे और मसाज करने के बाद आपने क्या करना है, कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए लेना अपनी स्किन पर। उसके बाद गुनगुने पानी से, जी हाँ गाइस, आपको ठंडा पानी नहीं लेना है, आपको गुनगुने पानी का ही यूज़ करना है। उससे आप अपने पूरे फेस को क्लीन कर लेंगे या आप अच्छे से अपने, अ, फेस को क्लीन, अ, बाथरूम में धो लेंगे, लेकिन गुनगुने पानी से ही आपको अच्छे से अपने हैंड वॉश करने हैं, फेस को क्लीन करना है। तो आप देख सकते हैं गाइस, देखिए पहले से कितना फेयर टोन मेरी स्किन का नज़र आ रहा है और स्किन पर एक शाइन भी नज़र आ रही है। अभी मैं आपको अपने हाथों को भी दिखा दूंगी कि किस तरीके से मेरे हाथों की जो कोहनियाँ थी वो जो काली हो रही थी वो भी आराम से अच्छे से क्लीन हो गई। सो गाइस कोई फिल्टर्स नहीं है मेरी वीडियो में, आ, कुछ भी मैंने ऐसा नहीं लगाया जिससे कि आपको ऐसा लगे कि नहीं करने के बाद ऐसा। आप देख सकते हैं, देखिए मैं यहाँ पर क्लीन कर रही हूँ और हाथों पर भी काफ़ी अच्छी शाइन नज़र आ रही है। तो डेफिनेटली गाइस बहुत अच्छी रेमेडी है और आपने इसको ज़रूर ज़रूर ट्राई करना है। और वीडियो कैसी लगी गाइस प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो ये देखिए गाइस काफ़ी अच्छी शाइन आ रही थी मेरे हाथों पे और बिल्कुल भी ना, बिल्कुल भी आपको सोप लगाने की ज़रूरत नहीं है। जिस दिन आप ये रेमेडी करें उस दिन आपको बाद में सोप लगाने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले आपने पहले अपने हाथ पैरों को वॉश कर लेना है, उसके बाद आपको ये रेमेडी यूज़ करनी है। सो बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखें।